हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बोन के और भी जो कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है बॉडी में उसको सॉल्व करेंगे और कुछ भी इसके अंदर चेंज है वो हम लोग करेंगे। तो अभी हमारा बोन ऐसा है तो इसको रीसेट करने के लिए क्या करना होता है, मान चलिए हमने ऐसा कुछ कर दिया है, बोन उधर चल गया, ये हाथ इधर आ गया है और ये गर्दन इधर चल गई है और ये पैर इधर चला गया है, ठीक है, ऐसा ऐसा कुछ हो गया है। तो अब इसको हम लोग कैसे सेट करेंगे, ए प्रेस कीजिए, अल्ट आर कर दीजिए तो अपनी पोजीशन पे आ जाएगा रोटेशन, और अल्ट जी करने से क्या होगा वो बताता हूँ। मान चलिए ये यहाँ पे है और ये यहाँ पे है और फिर यहाँ पे मुड़ा हुआ है, तब क्या होगा, तो ए सेलेक्ट कीजिए, अल्ट आर अल्ट जी, तब जी मतलब लोकेशन पे चेंज पे आ जाएगा। जैसे मान चलिए यहाँ पे अगर मैं अल्ट जी करता हूँ, देख रहे कहाँ आ गया, और अल्ट आर से क्या होता है, अपना रीसेट कर देता है रोटेशन को। तो जब भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो तो ए पर के सबको सेलेक्ट कर लीजिए, अल्ट आर और अल्ट जी प्रेस कीजिए कीबोर्ड से, सारा कुछ सेटअप जो पोजीशन पहले था इसका सेम उसी पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है। तो इसके प्रॉब्लम फिक्स करने से पहले मैं यहाँ पे कुछ देखना चाहता हूँ। जैसे मान चलिए हमारा जो फिंगर्स होती है उसमें क्या होती है, जब हैंड को हम फिंगर को मोड़ते हैं तो उंगली क्या होती है, देखिए यहाँ पे क्या होता है, देख रहे हैं ऐसा होता है। बट हमारे पास क्या होता है, जब हम मोड़ते हैं तो हम एक साथ ये भी मुड़ता है और फिर ये भी ऐसे मुड़ता है, इस तरह से क्या होती है, चेंजेस आती है। तो अभी ऐसा इसलिए क्यों हो रहा है, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास ज़्यादा मैश नहीं है, इस कारण से भी ये हैंड ऐसा हमको नज़र में आ रहा है, ठीक है। तो फिर अल्ट ए प्रेस करेंगे, alt alt R alt G press कर देंगे, कंट्रोल टैब ऑब्जेक्ट मोड में इसको सेलेक्ट करता हूँ और आर्मेचर कुछ देर के लिए ऑफ कर देता हूँ यहाँ से। अगर मान चलिए यहाँ से इसको सेलेक्ट करते हैं तो आप देख रहे हैं कि हैंड को अगर मोड़ेंगे तो हैंड को मोड़ने के लिए यहाँ पे हमारे पास कुछ ज़्यादा ऐसा नहीं है कि मान चलिए ज़्यादा यहाँ पे मैश होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं एक ही कट लगा हुआ है, इस कारण से मोड़ते हैं तो हैंड में आप देख रहे हो वो जो प्रॉब्लम आई थी कि बाहर आता है, ठीक है। जैसे कहते हैं मांस ज़्यादा नहीं होता है, मैश इसको यहाँ बोलते हैं। जैसे हमारे शरीर में मान चलिए कहीं पे कट लगा हुआ हो और यहाँ पे ऑपरेशन किया हो, वहाँ से हमारा जो मांस होता है वो आ, कम हो जाता है। जब अगर हम वहाँ से खींचते हैं तानते तो बहुत स्ट्रेच होता है, ठीक है, वो बहुत मतलब कि दुखता है। तो उसी प्रकार से यहाँ भी सेम फार्मूला लगता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कट्स नहीं है, ठीक है, एज नहीं है, इस कारण से क्या होती है, दिक्कत आ रही है, ठीक है। जैसे ये एज देखिए, मान चलिए बता रहा हूँ कि ये एक है, यहाँ पे दो है, इसलिए मोड़ेंगे तो इसके अंदर प्रॉब्लम है, इसलिए इसके अंदर ये ज़्यादा होना चाहिए। तो इसके लिए दो ऑप्शन है। तो मैं अगर इसको इधर करता हूँ, अगर मैं इसको यहाँ पे अप्लाई कर दूँगा, ठीक है, तो मैं एक बार ट्राई करके देखता हूँ, तो आप देख रहे हैं इसके अंदर ज़्यादा मैश आ चुकी है। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, तो इसको करने से पहले आप इस बॉडी को सिलेक्ट कीजिए और आपने क्या किया, बॉडी का एक कॉपी ले रखा हुआ है, ठीक है ना। तो मैं दिखाता हूँ कहाँ पे हमने वो लिया हुआ है। ये रहा बॉडी का कॉपी हमने यहाँ पे, शायद ये बॉडी ही कॉपी है। अगर मैं इस सबको सेलेक्ट करता हूँ और इसको इधर मूव करता हूँ, अब कॉपी को ऑन करता हूँ, तो यस, बॉडी का हमने कॉपी ले रखा है, तो इसलिए अब हम इस पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल जेड, अब फिर देखेंगे, इसको सेलेक्ट करते हैं और मॉडिफायर में हमने इसको अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अगर आपको बैक आना है तो कंट्रोल जेड, ठीक है, बैक आ चुके, पर ज़्यादा बैक नहीं आएंगे आप, कम से कम छः से सात बार आप इसको बैक ले आ सकते हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा। इसको सेलेक्ट करते हैं, वन पे हमने रखा है, ठीक है, और यहाँ पे अप्लाई, आप ऑब्जेक्ट मोड में अप्लाई कर पाएंगे, इसको लेके जाइए यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। तो ये हमारे पास बहुत सारे ये मैश आ चुकी है, अब हमको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है। अब मैं टैब करता हूँ और यहाँ पे एक और सब डिवीज़न मॉडिफायर लगा देता हूँ। वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, बस हम फिर भी स्मूथनेस के लिए लगाएंगे, पर ज़्यादा सब डिवीज़न लगाएंगे तो प्रॉब्लम भी हो सकती है कि आपका कंप्यूटर में कॉन्फ़िगरेशन हाई नहीं है, तो क्या होगा फिर वो प्रॉब्लम करने लग जाएगा। मैटरिंग को ऑन करता हूँ और अब अगर इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और ऑब्जेक्ट मतलब पोज मोड में आता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ठीक है। पहले जो आप देख रहे कि बहुत सारा ये ऑप्शन आ रहा था, वो हम अब स्मूथली थोड़ा इस स्मूथ वे में इसको बैंड कर पाएंगे, ठीक है। तो ए सेलेक्ट कीजिए, अल्ट आर जी। वैसे हमको हैंड को इतनी मोड़ने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको ये बताया कि मैश की कमी हो तब आप ये अप्लाई कर सकते हैं, बट मैं ऐसा नहीं करने वाला हूँ। जैसे हमारे पहले था वैसे ही मैं इसको रखूँगा।
ठीक है। और मैं इसको यहाँ पे टू कर देता हूँ, एक की फ्रेम लग गया, ठीक है। मैंने आपको बताया कि अगर ऐसा कुछ कमी हो तो दोबारा आप कर सकते हैं, बट रिकमेंड करेंगे कि हम ऐसे रखें ताकि हमको ज़्यादा लफड़ा ना हो, ज़्यादा दिक्कत नहीं हो और हमारा जो कंप्यूटर वो ज़्यादा मतलब कि लोड उस पर ना पड़े, इस बात का ध्यान रखना। अभी यहाँ पे कुछ चीज़ का ध्यान देखना है कि हमको फिंगर में कुछ रोटेशन सेट करनी है कि जब हम हैंड को मोड़ेंगे तो क्या होता है, जैसे हमारा नॉर्मल फिंगर मुड़ता है वैसे हम लोग मोड़ेंगे। तो उसके लिए क्या करना है, इसको सेलेक्ट कीजिए बोन को और कंट्रोल टैब और पोज मोड में चले जाइए, ठीक है। और यहाँ पे हम एक्स एक्सिस मिरर को ऑन करते हैं। अगर मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पे भी अगर हम चेंज करेंगे तो देख रहे उस फिंगर में चेंज आ रही है। फिलहाल हम इसको सेलेक्ट करते हैं और शिफ्ट प्रेस करके इसको सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, शिफ्ट कंट्रोल सी प्रेस करेंगे, ठीक है, एक साथ कीबोर्ड से, तो आपके सामने ये बहुत सारे ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। इसको पहले सेलेक्ट करना है, शिफ्ट प्रेस करके इसको सेलेक्ट करना है, शिफ्ट कंट्रोल सी, और यहाँ पे जो रोटेशन है इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे जाइए इसको सेलेक्ट करके, ठीक है, कॉपी रोटेशन का ऑप्शन आ चुका है। तो इसके ऊपर हमको ये लगाना है, तो मैट्रिंग है और यहाँ पे बोन सेट है, हमको जेड एक्सिस में मूव करना है, तो एक्स वाई की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे जो टारगेट है हम यहाँ पे लोकल पे क्लिक कर देंगे तो ऐसे हो जाएगा। और नीचे जो ऑनर है इस पे भी हम लोकल स्पेस कर देंगे तो ये हमारा ठीक हो जाएगा। फिर सेम इसको सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट प्रेस करके इसको सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट कंट्रोल सी प्रेस कीजिए और कॉपी रोटेशन पे क्लिक कर दीजिए। तो फिर इसके ऊपर अभी हमको फिर से यही फॉर्मूला लगाना है, जेड एक्सिस में इसको हमको रोटेट करना है और यहाँ पे टारगेट देना है लोकल स्पेस और यहाँ ऑनर पे भी लोकल स्पेस कर दीजिए। अब देखिए क्या होता है, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और वन प्रेस करता हूँ। अब अगर मोड़ता हूँ तो आप देख रहे हैं कि जैसे हमारा फिंगर मुड़ता है नॉर्मली वैसे ये क्या कर रहा है, ऐसे मुड़ रहा है। तो यही फॉर्मूला आपको सबके ऊपर लगाना है। तो मैं इसको एक बार और करके दिखाता हूँ। इसको सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट प्रेस करके इसको इसको सेलेक्ट करते हैं, शिफ्ट प्रेस करके इसको सेलेक्ट करते हैं, shift control C copy rotation, ये अब आ चुका है। तो शॉर्टकट में ही हमारा काम हो जा रहा है, ठीक है।
इसको सिलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ से लोकल स्पेस और यहाँ से लोकल स्पेस, फिर इसको शिफ्ट प्रेस करके इसको शिफ्ट कंट्रोल सी और रोटेशन। देखिए बोन के अगर आपके पास ये अगर ऑप्शन नहीं आएगा और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट और ब्लैंक दिख रहा है, इसका मतलब रोटेशन इस पर नहीं लगा है और रोटेट नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखिए। इसलिए आप इसको शॉर्टकट से कीजिए। फिर इस पर करता हूँ शिफ्ट कंट्रोल सी रोटेशन और फिर इसको भी लोकल स्पेस, इसको भी लोकल स्पेस, फिर इसको शिफ्ट कंट्रोल सी रोटेशन। ये कांस्टेंट है और ये बहुत ही हेल्पफुल कांस्टेंट है, सिर्फ इसमें रोटेशन ही नहीं, बहुत ऐसा कुछ है जो कि हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग आगे की वीडियो आएगी, आगे क्लासेस आएगी, उसमें आप इस चीज़ को देख पाएंगे कि न्यू हो सकता है कुछ न्यू कोर्स है जिसके अंदर ये चीज़ें आपको मिलेगी। तो ये आपको बहुत ही हेल्प करने वाला है। इसको शिफ्ट प्रेस करके इसको शिफ्ट कंट्रोल सी रोटेशन और यहाँ भी लोकल स्पेस और यहाँ भी लोकल स्पेस। तो मैंने ये सब इसलिए करके दिखाया ताकि किसी किसी को फर्स्ट टाइम में समझ नहीं आती, दिक्कत होती है, न्यू न्यू में तो होता ही है, इस कारण से आपको ये हेल्प करेगा। और ये लोकल स्पेस। अब अगर मैं इस बोन को सिलेक्ट करता हूँ, आर प्रेस करके रोटेट करता हूँ, देख रहे हैं। अब मैं इस सबको सिलेक्ट करता हूँ और आर प्रेस करता हूँ, देख रहे हैं, जैसे हमारा नॉर्मल हैंड जो मूव करता है वैसा ये ऐसे मूव करेगा। तो आप क्या कीजिए, जैसे इस साइड इस हैंड में हुआ है सेम आप क्या कीजिए इस हैंड में भी कर लीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखकर प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए, अगर कोई प्रॉब्लम आती ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमने जो बोला था कि मैश में प्रॉब्लम आ रही है तो उसमें नहीं कर पाए, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसको कंप्लीट करेंगे।